चलो कल देखते हैं मार्केट कैसा मूव कर सकता है और क्या हम अपने लिए बेस्ट ट्रेड प्लान कर सकते हैं। उसके पहले से तुम्हें छोटा सा मैसेज, ये वीडियो मैं तुम्हें जैसे नॉलेज पर्पस और स्टडी पर्पस के लिए बना रहा हूँ। कोई भी बाय और सेल की रिकमेंडेशन आपको नहीं है। अगर आप कोई भी एक्शन लेते हो तो अपने एडवाइज़र की सलाह करके लेना और आप कुछ भी एक्शन लेते हो तो पूरी होश हवाश में और अपनी ज़िम्मेदारी के साथ में लेना। चलो हम अपना एनालिसिस शुरू करते हैं कि कल हम क्या क्या अपने लिए बेस्ट प्लान कर सकते हैं ट्रेड को, ठीक है। अब यहाँ पर देखो मार्केट गाइस कर क्या रहा था यहाँ पर, अगर आप देखोगे तो यहाँ पर मार्केट अगेन एक छोटी सी रेंज में फंसा हुआ है यहाँ पर, ठीक है ना। Bank Nifty के एनालिसिस कर रहे हैं, वन डे का चार्ट है ये। तो यहाँ पर क्या कर रहा है मार्केट, अगर देखोगे छोटी सी कंसोलिडेशन रेंज में फंसा हुआ है market, up and down up and down कुछ ना कुछ कर रहा है, वहाँ पर कंसोलिडेशन कर रहा है। आज भी एक अच्छा मूव आया था छोटे टाइम फ्रेम पे, तो मैं, मैं वो भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर अगर हम मूव शिफ्ट करेंगे तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो अच्छा खासा मूवमेंट यहाँ पर भी आज आया था। यहाँ पर तो एक छोटी सी रैली दी थी, अगर आप इस चीज़ को भी देखोगे तो एक छोटा सा ब्रेकआउट भी था, जो कि मैं कल तुम्हें अपने पिछले एनालिसिस वीडियो में बताया भी थी कि मार्केट खुलते ही ट्राई करेगा अपने बॉटम के लेवल को कहीं ना कहीं टच करने का, लेकिन वैसा नहीं हुआ, थोड़ा सा मार्केट डाउन हुआ। अगेन मार्केट ने यहाँ पर सस्टेन किया एंड इस ट्रेंड लाइन का कहीं ना कहीं एक मार्केट ने ब्रेकआउट करने की कोशिश की थी एंड मार्केट वहाँ पर सस्टेन कर पाया। अब इसके लेवल के आसपास कहीं ना कहीं मार्केट रुका हुआ था, अगर आप देखोगे तो ये कुछ हमारे लेवल से इसके अकॉर्डिंग कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस फेस कर रहा था। अब यहाँ पर बेस्ट पार्ट क्या है, अब यहाँ पर दो चीज़ें हो सकती हैं। अगर आप पूरे मार्केट को देखोगे तो ये इंडेक्स को देखो तो इंडेक्स तो ऑलमोस्ट साइडवेज ही पड़ा हुआ। अगर आप वन डे पे यहाँ पर जाओगे तो इंडेक्स टोटली साइडवेज पड़ा हुआ है, यहाँ पर कोई कुछ खास मूवमेंट नहीं है। अब हम इसमें प्लान क्या कर सकते हैं, फर्स्ट ये ट्राई करना मार्केट को तो अप ट्रेंड में जाने देना, जब तक ये मार्केट का आपका लेवल टूटता नहीं है जब तक आप ट्राई करना अप साइड की कोई भी एंट्री मत लेना, ठीक है ना। दूसरी अकॉर्डिंग अगर आप ये चेक करो तो ये आपके कुछ दिन बेशक बर्बाद हो सकते हैं, शायद आपको ट्रेड ना मिले बेस्ट, लेकिन आपके एसएल और आपका जो स्टॉप लॉस या जो अभी आपका रिस्क रिवॉर्ड मैनेजमेंट जो पैसा होता है वो आपका वेस्ट नहीं होगा, क्योंकि आपके थोड़ा सा पेशेंसली वेट कर लो मार्केट कि किस साइड मार्केट मूव करने वाला है। या तो ये लेवल ब्रेक होने दो या तो अकॉर्डिंग मार्केट कहेंगे इसके लेवल ब्रेक होने दो अप साइड के। अगर अप अप साइड का ट्रेड होता है तो ट्राई करना छोटी मोटी ट्रेड लेना और मोस्टली अपना माइंडसेट ये रखना कि जब तक ये नया हाई के आसपास नहीं पहुंचता या अच्छा कोई खास मोमेंटम नहीं आता है तो उसके हिसाब से क्वांटिटी ही लेना कि मतलब अगर आपको यहाँ से ट्रेंड मूव भी करता है, अगेन से चेंज करता है, तो आप वो उतना रिस्क या अपना एसएल लेने की कैपेबिलिटी रखना ज़रूर। ये नहीं कि बिना रिस्क रिवॉर्ड के आप एसएल खेल रहे हो। तो इस लेवल को ब्रेक हो लेने देना, उसके बाद ही आप यहाँ पर ट्रेड पंच करना। आप कल के लिए देख सकते हैं क्या क्या हो सकता है। अगर आप छोटे टाइम फ्रेम पे यहाँ पर जाओगे तो यहाँ पर अगर सिंपल सी छोटी सी रेंज बन रही है, इसी रेंज के अंदर कंसोलिडेशन कर रहा है। अब मार्केट बीच में ही कहीं ना कहीं क्लोज हुआ है, ना ऊपर क्लोज हुआ है ना कहीं डाउन में क्लोज हुआ है। अब मार्केट दो पॉसिबिलिटी कर सकता है, या तो ये मार्केट गैप अप खुल के यहाँ का गैप अप खुलेगा और इस लेवल को टेस्ट करने की कोशिश करेगा, इस लेवल को टेस्ट करके अगेन मार्केट नीचे आ सकता है। या तो अगर ये ब्रेक करता है तो वेल एंड गुड, यहाँ पर मज़ा आ जाएगा हम लोगों को, एक अपसाइड की ट्रेड यहाँ पर प्लानिंग करेंगे नेक्स्ट डे के, ठीक है ना। तो ये हमारी छोटी सी अपसाइड की प्लानिंग है। और डाउन साइड में अगर मार्केट खुलता है अगर ये अपसाइड में इसमें यहाँ कहीं खुलता है मार्केट और मार्केट दोबारा नीचे आना शुरू करता है तो हमारे कम से कम इसके आसपास की कहीं लेवल होने चाहिए हमें सेल साइड के। तो ये छोटी सी ट्रेड है, यहाँ पर अगर वन टाइम में अगर वन आवर भी आप चेक करोगे तो यहाँ पर भी सेम ऐसे ही होने पर ये मैं तुम्हें बताता हूँ मोस्टली डे अभी कुछ ना कुछ दो तीन दिन या ये वीक पूरा साइडवेज ही जाने वाला है। बिकॉज़ इसके कुछ रीज़न भी है, अगर आप देखोगे तो यहाँ पर ये लास्ट एक्सपायरी है Bank Nifty की भी और फिन Nifty की भी, ठीक है ना? तो ये कहीं ना कहीं जो वीकली एक्सपायरी चल रही थी ये ख़त्म होने वाली है। अब ये सारे शिफ्ट हो जाएंगे इंडेक्स मंथली में, Bank Nifty, फिन Nifty और ये जितने भी बैंक एक्स थे ये सारे मंथली में शिफ्ट हो जाएंगे। तो कहीं ना कहीं लिक्विडिटी ये ड्रॉप होने के भी चांसेस बहुत ज़्यादा हाई है कि इसमें कोई लिक्विडिटी आपको मिले ना इस वीक में। नेक्स्ट मंथ में जब ये शिफ्ट होंगे तब शायद कुछ ना कुछ यहाँ पर ब्रेकआउट या कुछ होगा तो देखेंगे उस टाइम। तो ये दिमाग में रखना कि लास्ट एक्सपायरी है इसकी, और आप अगर इंजॉय कर सकते हो तो कर लेना, बिकॉज इसके बाद आप वीकली एक्सपायरी Bank Nifty में नहीं कर पाओगे, ठीक है। ये मोस्टली तो वैसे साइडवेज रहने वाला है, तो इसमें कुछ हम ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते। अब अगर हम फिन Nifty अगर अपना चेक करें तो फिन Nifty में यहाँ पर क्या हो रहा है, सेम छोटे टाइम फ्रेम पे मार्केट खुला था, यहाँ कहीं गैप अप थोड़ा सा खुला और ऊपर गया। अगेन मार्केट में थोड़ा सेंसेक्स में और फिन Nifty में दोनों ही वीकनेस शो कर रहा था ये कहीं ना कहीं, बिकॉज यहाँ पर जितने भी स्टॉक थे वहाँ पर कहीं ना कहीं वो अच्छे परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, किसी के रिजल्ट नहीं अच्छे आ रहे हैं, कहीं कुछ नहीं, वो भी तुम्हें भी दिखाऊंगा थोड़ी देर पहले, ठीक है। तो मार्केट कहीं ना कहीं अपने बॉटम के पास में खड़ा हुआ अपने सपोर्टर यहाँ पर ले रहा है, तो मार्केट ट्राई करो कि इसको एक मूव पुल बैक आ लेने दो, क्योंकि पुल बैक बहुत जल्द आने वाला, थोड़ा सा वेट कर लो, एक पुल बैक तुम्हें ज़रूर मिलेगा। उस पुल बैक के बाद ट्राई करना कि सेल साइड की ट्रेड मिले तभी लेना, अदरवाइज़ यहाँ पर मोमेंटम शायद चेंज भी हो सकता है। पर मेरी जो साइकोलॉजी है, जो मैंने स्टडी वगैरह की है, जो इसके ऊपर एनालिसिस किया है, वो मोस्टली सारा डाउन साइड का ही दिखा रहा है, ठीक है। तो एक बाउंस आ लेने दो, बाउंस क्यों आएगा वो भी तुम्हें बता देता हूँ। अगर आप यहाँ पर स्टॉक देखोगे ना, स्टॉक चेक करोगे तो मोस्टली स्टॉक यहाँ पर अगर देखो तो सात परसेंट आठ परसेंट ये आज के ही हैं, ठीक है ना, इतने इतने यहाँ पर करेक्शन आ रही है। इसी वजह से सेंसेक्स और जो फिन Nifty हैं इतने ज़्यादा वीक हो रखे हैं। थोड़ा सा बैंकिंग थोड़ा सा मैं कहूँगा न्यूट्रल है, ना कोई बुलिश है ना बियरिश है, न्यूट्रल है वो। लेकिन जो हमारे एफ एम सी स्टॉक हो गए हैं, जो ऑटो स्टॉक हो गए हैं, बैटरी हो गए जितने भी हैं, ये सब जितने भी सेक्टर हैं, इनमें कहीं ना कहीं वीकनेस शो कर रही है। आप पेंट के ले लो, किसके भी सेक्टर ले लो, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा वीकनेस शो कर रही है। तो उसकी वजह से एक काफ़ी गिर भी चुके हैं। अगर आप यहाँ पर कोई भी स्टॉक चेक करोगे तो काफ़ी अच्छे खासे यहाँ से गिर चुके हैं स्टॉक के। तो एक पुल बैक तो आना कंपलसरी है। अब वो कब आएगा ये मुझे भी नहीं पता है, ना किसी को पता है, ना किसी को हंड्रेड परसेंट किसी को नहीं पता है। लेकिन हम वेट कर सकते हैं, बाउंस बैक को आ लेने दो, उसके बाद ट्राई करेंगे हम एक सेल साइड का ट्रेड है। बिकॉज जो अभी ये अगर वेव कंटिन्यू डाउन साइड की चलती है और मेरे से लग भी रहा है कि चलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, बिकॉज जो स्टॉक ने अभी पहले हाई बनाया हुआ था वो देखो बहुत ज़्यादा स्टॉक चल चुके थे, तो एक करेक्शन तो लाजमी थी कि आना ही आना था। तो ये एक छोटा सा सिंपल सा एनालिसिस है। तो मोस्टली इसमें कुछ खास ट्रेड थी नहीं है ना, शायद इस वीक आपको कुछ खास ट्रेड मिलेगी भी नहीं, बिकॉज मार्केट एक तरह से अपने करेक्शन भी कर रहा है और इंडेक्स कहीं ना कहीं थोड़ा सा कंफ्यूजिंग मोड में भी पड़ा हुआ है कि बाय करें सेल करें, एक साइडवेज रेंज में फंसा हुआ है। तो ट्राई यही करना कि ट्रेड कम लें, ठीक है ना। अगर ट्रेड मिलती है तो बहुत क्वालिटी और कम क्वान्टिटी से ही ट्रेड पंच करना, अदरवाइज़ थोड़ा सा रिलैक्स करके चिल करके बैठो आराम से। तो thank you so much guys, यही छोटा सा एनालिसिस वीडियो था, इसमें कुछ ज़्यादा कुछ खास था नहीं क्योंकि मार्केट बिल्कुल साइडवेज में है और जितने स्टॉक है वो करेक्शन मोड में है, ठीक है ना। तो thank you so much guys, video यहीं पर ख़त्म करते हैं, थैंक यू।